अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। पहले की तरह आज फिर मैं आपके लिए बहुत अमेजिंग और मज़े की टिप्स लेके आई हूँ। उम्मीद करूँगी कि आपको मेरी सारी टिप्स बहुत पसंद आएंगी। तो बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं अपनी टिप्स की तरफ। टिप नंबर वन मेरी जो है कि बॉटल के हवाले से आपको पता है कि अक्सर घरों में जो है वो सरसों का तेल तो हर घर में आता ही है। तो ये देखिए जी, ये मेरे पास बॉटल जो थी वो एक्स्ट्रा पड़ी हुई थी, मैंने इसको अच्छे से वॉश करके तो इसके अंदर जो है वो मैंने इसको एज अ सर्फ के तौर पे, सर्फ कैन के तौर पे इसको इस्तेमाल किया है। चलते हैं टिप नंबर टू की तरफ। नंबर टू मेरी जो है वो भी इस तरह की कोल्ड ड्रिंक की बॉटल के हवाले से ही है। ये इस तरह की बॉटल जो है हर घर में मौजूद तो होती ही हैं, तो हम इनको जब इस्तेमाल कर लेते हैं बेकार करके फेंक देते हैं। तो आज के बाद आप बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे। इसका हम बहुत ही मज़े का और छोटा सा मिनी जार बनाएंगे, एज अ मिनी जार इसको यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसका ये स्टिकर जो है इसको रिमूव कर लेती हूँ। अब मैं इसका ये वाला जो पार्ट है, ये निशान लगे हुए हैं, इसको यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से इसको अच्छे तरीके से कट कर इसको कट करने के बाद आप किसी भी टेप या की मदद से या ग्लू गन की मदद से इसको जोड़ दे जोड़ सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसको टेप की मदद से जोड़ दिया है। तो ये देखिए हमारा छोटा सा मिनी बॉक्स, मिनी जार जो है वो बन के रेडी हो गया है। I hope कि आपको मेरी ये टिप भी बहुत पसंद आई होगी। मसाला वगैरह या कोई आप इसमें कोई ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल सकते हैं। इसी तरह के एक और मिनी जार जो है वो मैंने रेडी कर लिया है। ये देखें ये वाइट कलर में, इसमें मैंने जो है गरम मसाला जो कि हम खानों में इस्तेमाल करते हैं वो इसके अंदर ऐड किया है। तो इसमें आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। I hope कि आपको मेरी ये छोटी सी टिप बहुत पसंद आई होगी। पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक भी, लाइक करना तो कभी भी ना भूलिएगा। नेक्स्ट टिप में मेरी इसी तरह की बॉटल के हवाले से ही है। ये मेरे पास बॉटल है, ऑयल वाली कैन है। तो जब भी हम खाना वगैरह बनाते हैं तो अक्सर पराठे वगैरह बच्चे जो है वो बड़े भी बड़े शौक़ से खाते हैं। तो पराठा बनाने के लिए हमें बार बार इसको जो है वो तवे के ऊपर डालना पड़ता है। कभी हम घी ज़्यादा डाल लेते हैं, कभी घी कम डाल लेते हैं। तो इस इन सारी चीज़ों से बचने के लिए एक बहुत ही आसान और मज़ेदार सी टिप मैं आपके लिए लेके आई हूँ। इस तरह की मिनी जार जो है सिरके वगैरह के या इसके
इस तरह के मिनी जो जार वगैरह होते हैं सिरके के या चिली सॉस वगैरह के, तो हर घर में तकरीबन अवेलेबल होते ही हैं। तो जब हम इनको ख़त्म, जब ये वेस्ट ख़त्म हो जाते हैं तो हम इनको वेस्ट करके फेंक देते हैं। तो आज के बाद आप बिल्कुल भी नहीं फेंकिएगा, आप इसके अंदर ऑयल इस्तेमाल करें, ऑयल डालें, जिससे आप इजीली पराठे वगैरह और ऑमलेट वगैरह जो है वो बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो जितनी आपको ज़रूरत हो आप इसका लिड ओपन करें और उतना इसको यूज़ करके बाद में फिर इसको आसानी के साथ बंद करके आराम से रख दें। I hope कि आपको मेरी ये वाली टिप भी बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। टिप नंबर फोर मेरी जो है वो इस तरह के खजूर वाले बॉक्स के हवाले से है। आपको पता है रमज़ान मुबारक चल रहा है तो खजूरें तो हर घर में आती ही हैं। तो ये ख़त्म ख़त्म हो गया था तो मैंने सोचा इसका छोटा सा ऑर्गेनाइज़र बनाया जाए। तो चलिए मैं आपके सामने इसको बना के दिखाती हूँ। मेरे पास एक पेपर पड़ा हुआ था, वो मैं इसके ऊपर लगाऊंगी और आपको बना के इसका ऑर्गेनाइज़र दिखाती हूँ।
नेक्स्ट जो मेरा आइडिया है वो इस तरह के खाली रैपर्स जो हम लोग मेडिसिन यूज़ करके इसको फेंक देते हैं बेकार समझ के, आज के बाद आप इसको बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे। तो इसके हवाले से है। तो ये देखिए जी मेरे पास ये सीज़र है। जब भी हम सीज़र को यूज़ करते हैं तो इसको बार बार इस्तेमाल करने से इसकी जो धार है वो ना उसमें शार्पनेस नहीं रहती, वो कपड़े को अच्छे तरीके से कट नहीं करती, तो हमें बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आप क्या करेंगे, इन सारी परेशानियों से बचने के लिए आप इस तरह के खाली रैपर ले लें जो कि मेडिसिन हम लोग यूज़ कर चुके होते हैं, उसका रैपर ले लें और उसकी मदद से जो है अब इसको बारीक बारीक काटना शुरू कर दें। इसके काटने से क्या होगा कि ये जो इसकी शार्पनेस है वो तेज़ हो जाएगी और हमारी कैंची बहुत अच्छे तरीके से काम करना स्टार्ट कर देगी। आई होप कि आपको मेरी ये वाली टिप भी बहुत पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट टिप मेरी जो है वो इस तरह की बाल पॉइंट के हवाले से है कि अक्सर औक़ात बच्चे जो हैं उनको पेंसिल्स के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता है। वो अपने कपड़ों पे, अपने हाथों पे इस तरह के निशान लगा लेते हैं जिससे जो कि उतारना तो बहुत मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाता है। तो इसका भी, इसको रिमूव करने का बहुत आसान और मज़े मज़े का हल मैं आपके लिए लेके आई हूँ। उम्मीद करूँगी कि आपको मेरा ये वाला, ये वाली टिप भी बहुत पसंद आएगी। इसके लिए आपने क्या करना है, एक बॉडी स्प्रे ले लें या कोई परफ्यूम वगैरह ले लें। तो मेरे पास ये जो है वो परफ्यूम मेरे पास अवेलेबल थी, तो मैं इसी के साथ आपको रिमूव करके अभी दिखाती हूँ। तो आपने क्या करना है, इसको इसके ऊपर स्प्रे करें। ये देखिए स्प्रे करने से ही क्या होगा कि ये सारी इसकी जो इंक है वो फैल के और ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसको आप किसी भी टिश्यू पेपर के साथ जो है वो बआसानी रिमूव कर सकते हैं।